आज हम बनाएंगे मटन मुंडी। मटन मुंडी महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आपको भी मटन मुंडी पसंद है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और मटन मुंडी को मैं आज महाराष्ट्रियन स्टाइल में बना रही हूँ। बहुत ही इजी तरीका बताऊंगी इस recipe को बनाने के लिए। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. आज की इस recipe को देखने के बाद आपको अगर मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। चलिए आज की इस recipe को बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले एक तवा गरम करें, फिर इसमें डालें आधा कप कटी हुई सूखा खोबरा। इसी के साथ एक छोटी चम्मच काली मिर्च डालेंगे और एक बड़ी इलायची को खोल करके डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें दो छोटे इलायची डालेंगे और ये मसाले को हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है। मसाले को तब तक भूनें जब तक ये जो नारियल है इसके ऊपर ब्राउन स्पॉट्स ना आ जाए। मसाले अच्छे से भुन जाने चाहिए। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं तिल जो है चटकने लगी है, तो इसे कंटिन्यूसली चलाते रहे, नहीं तो ये चट-चट करके बाहर गिरने लगते हैं। तो जब कुछ इस तरह से कलर आ जाए तब ये मसाले को हमें निकाल लेना है। आप ये ना सोचे कि मसाले जल गई है। महाराष्ट्रियन लोग मसाले को इस तरीके से भून करके एक पाउडर बनाते हैं और इसे यूज़ करने के बाद recipe क्या कमाल की बनती है। आप ट्राई करेंगे तभी आपको समझ आएगा। इसे अब ग्राइंड करना है हमें। ठंडा करके मसाले को मिक्सर जार में लेकर मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब सेम मिक्सर जार में मैं ले रही हूँ दो इंच का कटा हुआ अदरक। इसमें मैं डाल रही हूँ पंद्रह कली लहसुन की, पाँच से छः हरी मिर्च मैं डाल रही हूँ। तीखा आप कम खाते तो कम डालें। एक मुट्ठी भर का धनिया पत्ता डालेंगे। थोड़े से पानी डालकर मसाले को पीसकर तैयार कर लेंगे। ये हमारा हरा मसाला तैयार है। अब यहाँ पर देखिए मैं एक मटन मुंडी ले रही हूँ जिसको मैंने ऑलरेडी क्लीन करवा के लेकर आई थी। फिर मैं घर पे लाने के बाद दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया है। अब ये मुंडी ऑलरेडी क्लीन है तो इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करें, एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। सारे मसाले को ये मटन के ऊपर अच्छे से मिला लेंगे। अब ये मटन को हम थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं। आज के इस मटन को हम बना रहे कुकर में, तो मैं यहाँ पे कुकर में तेल गरम कर ली हूँ। इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, आठ से दस काली मिरी, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक तेज़पत्ता। बेसिक खड़े मसाले हैं। खड़े मसालों को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। फिर हम इसमें दो प्याज मोटा मोटा काट कर डाल देंगे। प्याज को हमें छोटे साइज़ में काटनी है, स्लाइसेस में नहीं काटना है। अभी ये प्याज को मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए गोल्डन कलर में आने तक भून लेना है। जब इस तरीके से कलर आ जाए तब हमारा पीस कर रखे हुए हरा मसाले का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे। अभी ये मसाले को भी हमें थोड़ी देर के लिए भूनना है प्याज के साथ।
बीच बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि मसाला तले पे लगे ना और ये अच्छे से भून सके। तेज़ आंच पर ना भुने, तेज़ आंच पर भुने हुए मसाले टेस्टी नहीं लगते हैं। चलिए अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर। ये मसालों को भी अच्छे से मिला लेंगे साथ में। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो टमाटर पीस करके। आप चाहे तो टमाटर को काट करके भी डाल सकते हैं, बारीक काट कर, या फिर पीस करके डाल सकते हैं जैसे मैंने डाला है। अब ये टमाटर की प्यूरी को भी अच्छे से मिला लेंगे इसी के साथ। दो मिनट ऐसे ही चलाते हुए भूनेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे मैरिनेट करके रखे हुए मटन यानी कि मटन मुंडी। अभी मटन डालने के बाद मटन को हमें कम से कम पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए भून लेना है। या फिर हम इस मटन को तब तक भूनेंगे जब तक ये मसालों के साथ एक सारसी ना हो जाए, कलर चेंज ना हो जाए और तेल बिल्कुल रिलीज ना हो जाए। ये प्रोसेस को करते करते हमें पाँच से सात मिनट का समय लगेगा। देखिए मीडियम फ्लेम पे मैंने लगभग सात मिनट भून लिया है। मसाले कितने अच्छे से भून चुकी है, कलर बहुत अच्छा आ गया है और तेल भी इसमें से रिलीज हो गई है। अब हम इसमें लगभग तीन कप जितना पानी ऐड करेंगे। तीन कटोरी आप पानी डाल सकते हैं। मैंने उसी बोल में पानी लिया है जिसमें मैंने मटन को मैरिनेट किया था। अब जो हमने सूखा खोबरा, तिल और मसाले ग्राइंड करके लिए थे वो मसाला भी इसमें ऐड कर लेंगे। मैंने पूरा डाल दिया है। मिला लेंगे इसे। पानी बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत कम भी ना करें। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच मटन मसाला पाउडर। ये मेरी होममेड मटन मसाला पाउडर है, आप कोई भी गरम मसाला डाल सकते हैं या फिर मार्केट में मिलने वाली मटन मसाला पाउडर डाल सकते हैं। मैं थोड़ी सी और पानी डाल रही हूँ क्योंकि ये मटन जब पक जाएगी तो काफ़ी थिक ना हो जाए, इसीलिए स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रखें पहले भी हमने मटन को मैरिनेट करते समय नमक डाला है तो कम नमक डालें। अब हम फ्लेम को मीडियम पे करेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसमें चार से पाँच विजिल आने तक पकानी है। फिर फ्लेम को लो पे करेंगे। दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे ऐसे ही पकने दें। दस मिनट के बाद कुकर को अपने आप ठंडा हो जाने दें। कुकर जब अपने आप ठंडा होगा तभी इसका ढक्कन खोलें। चलिए यहाँ पर हमारा कुकर जो है ठंडा भी हो चुका है और हमारा मटन भी पककर तैयार है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखकर समझ में आ रहा है कि कितना टेस्टी होगा और मटन अच्छे से गल चुकी है। फाइनली हम इसमें कटी हुई धनिया पत्ता डालकर मिला लेंगे। अभी मैं आपको एक पीस चेक करके भी दिखाऊंगी कि मटन अच्छे से पकी है या नहीं। तो आप भी ढक्कन खोलने के बाद एक बार चेक कर ले कि मटन पक गई है या नहीं। अब वैसे भी चार विजिल आने के बाद दस मिनट स्टीम में रखेंगे, मटन बहुत अच्छे से पक जाएगी। देखिए ये बहुत अच्छे से पक गई है। टेस्ट भी कर लेते हैं। वाह, मस्त बना है।
आप ये मटन मुंडी मसाला रोटी, राइस सभी के साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन भाकरी के साथ ये क्या कमाल की लगती है। आप बताना आपको इस डिश को भाकरी के साथ खाना पसंद है या रोटी के साथ। और आज की recipe कैसी लगी वो भी मुझे ज़रूर बताना। recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर न्यू आए तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching. Happy cooking.